हेलो माई यूट्यूब फ्रिंस आज मैं आपको अपने साथ लेके जारी हूँ एक बहुत ही अमेजिंग राइट पर ये है रोट सफारी एडवेंचर बाइक कार तो हमने सारा एडवेंचर कार में बैठे बैठे किया है बहुत ही अमेजिंग ट्रिप था हमारा तो चलें आप को भी दिखाते हैं कि ये कैसा था ये मेन एंट्रिंस है यहां से गाड़ी अंदर गई है कि काफी बड़ा सा पैसेच था ट्वेल्फ मिनिट्स की जाइफ तो होगी बहुत ही खुबसूरत दोनों तरफ दरख लगे हुए थे बीच में पतला सा रोट था रोट के साथ ही उन इसके साथ ही इन्होंने हमें हर चीज जो है मेंशन की हुई थी तो बहुत ही एजी था टिकेट काउंटर तक जाना यहां पर इन्होंने ट्वाइलिट्स वगेरा बनाए हुए थे क्योंकि आगे जाके कार्स से नहीं उतारना है इसके बाद यह टिकेट काउंटर की लाइन है टिकेट काउंटर के पास दो बड़े बड़े से लाइन डमीज बना के रखी हुई थे यह बहुत बसूरत थे अब हम टिकेट लेने के लिए लाइन में लग चुके हैं काफी जादा रश्ट था आप देख सकते हैं काफी जादा गाड़ियां हमारी गाड़ी के आगे खड़ी हुई है यह सब टिकेट लेंगी और अंदर जाएंगी ओनलाइन टिकेट भी ले सकते हैं और उसे भी लेकिन हमें इस काउंटर पे शो कराना है यहाँ पर हमने टिकेट लेके सफारी राइड स्टार्ट की है साथ ही उन्होंने हमें एक मैप दिया था कि हम अपनी राइड अपना एडवेंचर कहां से स्टार्ट करें इसमें ये भी मैंचिन था कि हम सेम डे री एंट्री भी कर सकते हैं दो से तीन दफ़ा यहाँ से हमने अपनी राइड स्टार्ट की इन्होंने वार्निंग्स की बोर्ड लगाए हैं जगा जगा के कार से नहीं उतरना केरफुली ड्राइफ करनी है कोई भी एनिमल जो है वापकी कार से हिट हो सकता है तो आपने बहुत ही केरफुली रहना है यहाँ पर सबसे पहले हमें एंटिलोप्स नजर आए थे काफी सारे एनिमल्स थे ग्रुप फॉम में रह रहे थे बहुत ही खुबसूरत सा वेदर था यहाँ पर जो है औरंज जीब यह मैनेजमेंट की थी स्टाफ मैनेजमेंट है जो देखते हैं कहीं कोई ऑनिमल जो है वो कार से हिट नहों जाये या वो कार सो हिटना कर दे थोड़ा आगे जाके हमें ओस्ट्रिच नज़र आए थे काफी दूर पे थे वो ओस्ट्रिच फिर हम थोड़ा आगे निकले एक बहुत ही खुबसूरत सा पॉंड हमें मिला पॉंड में बहुत सारी सी डक्स थी और बात कर रहे थी डक्स साथ ही जो है वो यहां पे क्रो भी फ्लाइ कर रहे थे पिजिन्स भी आ रहे थी रोबिन्स भी आ रही थी आप देख सकते हैं गाडियों का बहुत रश है और अब थोड़ी थोड़ी सी बूंदबांदी स्टार्ट हो गई है फिर थोड़ी देर में बादल हट गए और फिर से हमें आस्मान नजर आने लगा तो सारा टाइम हमारा ऐसे ही रहा ओन एन ओफ बूंदबांद है थोड़ा सा आगे निकले तो हमें राइनोज नजर आए राइनोज भी शायद अभी सो के उठे थे यह जा रहे थे कुछ खाना ढूंडने की राइट बहुत ही अमेजिंग थी कार में बैठे बैठे आप आराम से कर सकते हैं यहां पर यह देखिए यह राइनो जो है तो बहुत खौर से हमें देख रहा था और बिलकुल ऐसा लग रहा है जैसे यह अभी जागा है और इसको ब्रिकटफास्ट नहीं मिला थोड़ा सा आगे गए तो यहां पे इन होने इंग्लेश और उर्दू लैंग्विज तोनों में बोर्ड लिखे वे थे कि यह जानवर काटते हैं आपने अपनी गारी की खिड़की दर्वासे बंद रखने हैं वार्निंग्स के बोर्ड जगा जगा लगाए हुए थे अब यहां पर एक जाइंट सा केज था जिसके अंदर हम टाइगर्स और लाइन देखने जा रहे थे यहां से दूर से हमें एक टाइगर बैठा हुआ नजर आ रहा था आगे गए तो यह देखें यह कार्स जो रुकी हुई है यहां पर एक टाइगर पानी पी रहा है चोटा सा प बात लेने लगा हम सब बहुत एक्साइटेट थे पहली दफ़ा टाइगर को इतने करीब से देखेंगे स्पीट कार की स्लो कर दी और स्लो स्लो टाइगर के करीब गए ताकि कहीं वो कार की नौइस से भागना जाए आप देख सकते हैं वो फॉरन से औरन जीप भी आके खड ले सके फॉर्स टाइम हमने टाइगर को इतने करीब से देखा हुआ था कि टाइगर भी हमें देख रहा था और हम बस दिल सा रहा था कि यहीं पर बैठे रहें और टाइगर को देखते रहें यहां पर सेक्यूरिटी हाई अलर्ट हुई भी थी जैसे ही कोई भी आनिमल आपकी कार के बहुत खरीब होता है तो सेक्यूरिटी आपके साथ साथ रहती है बहुत ही अच्छा लग रहा था यहां पर हमें बच्चों ने भी इस ट्रिप को इस इडवेंचर को बहुत इंजॉई किया और आपके देखें इतने करीब से टाइगर जैसे ही हमारी कार पहुंची तो वो खड़ा हो गया और थोड़ा सा डर भी लगा हमें लेकिन वो हाना सारे क्रोस थे यहां पर और यह शायद अपस में बेस्स फरेंड़ेंड थे यह रहें तो हैं पर इस वwickस सब जो हैं वो बिजुई थे थोड़ा थोड़ा सा सनी डे होने लगा था, यह देखें, मज़े से बेर आ रहा है, बच्चों ने इस ट्रिप को बहुत इंज्वाई किया, थोड़ा सा आगे गए तो यहां पर यह लाइन्स जो है, वो दोड़े लगा रहे थे, एक लाइन बिलकुल हमारी कार के सामने आ गय परिटे की जीब जो है, वो लाइन्स के साथ साथ थी, इतनी करीब से हमने कभी भी आज तक किसी एनिमल को, वाइल्ड एनिमल को इसे खुले नहीं देखा था, तो यह हमारे लिए तो बहुत बहुत ही अमेजिंग था, बहुत मजा आ रहा था, दुल जा रहा था कि बस यहा जोड़ी देवी पर अपनी कार को आगे लेके निकलना पड़ रहा था, बहुत सारे लाइन्स इनके पास थे, देखें आप, कितनी सारे लाइन्स हैं, बहुत ही खुबसूरत मनजर था, बहुत ही नीट और क्लिंग इन्होंने इस जगा को रखा हुआ है, ग्रीनरी है इतनी बड़ा एरिया है यहां पर, बहुत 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 ही खुबसूरत चका है, थोड़ा सा आगे जाके हमें जीबरा दिखें, यह भी ग्रुप की फॉर्म में थे, और सब जो हैं वो खाने में मगन है, जीबरा जो है, जैसे जैसे हमारी कार आगे चल रही थी, जीबरा भी जारा था, यह देखें, जहां एक जीबरा जा रहा है, उसके पिछे पिछे सारे जेबरा भी आ रहे हैं, यहां पर कार्स की स्पीड बहुत स्लो रखनी है, कि कोई भी एनिमल जो है, वो कार के सामने आ सकता है, तो आपने बहुत अलर्ट रहके यहां पर ड्राइव करना है, यह देखें, यहां पर यह जीबरा जो है, यह सारे रोट क्रॉस करके उस तरफ जा रहे हैं गारियों के बीच से, बहुत अलर्ट रहते हुए, यहां पर ड्राइव करना है, कोई हॉर्ण नहीं करना, कोई नॉइस नहीं करना, इन्होंने हर जगा यह बोर्ड लगाए हुए हैं, इसके बाद हम थोड़ा सा आगी गए तो हमें चुप फैलोस नजर आए, यह भी काफी ज्यादा थे, बहुत बड़ी एरिया में रखे हुए थे, पर इलीफेंट्स नजर आए, काफी ज्यादा से इलीफेंट्स भी थे यहां पर, यह भी जो हैं बड़े मज़े से अप बहुत मज़ा आ रहा था, तलचा रहा था कि कार यहां पर थोड़े ज्यादा टाइम के लिए पार्क कर दें और इन्हें देखते रहें, और यह एलीफेंट्स भी हमारी कार के पास आगिया था, और यह हमें एक मिरर में पीछे से भी एक एलीफेंट्स खाता हुए नजर आ रहे हैं तो हमने जल्दी से कैमरे को जूम करके उसे भी कैपचर कर लिया, अब इस तरह से इन्होंने केज के गेट्स बनाए हुए हैं, लिमिटेट कार एंटर होती हैं अंदर, उन्होंने बार्निंग्स लखी हुई हैं कि गारी से नहीं उतरना, विंडों नहीं खोलनी, औ पिर यही दरवाजा कोलते हैं और फिर बागी कार अंदर जाती हैं, यहां पर अब हमें जिराफ मिले कोई बेबी जिराफ थे जिन्हें इन्होंने इसी हर्ट में बाउंडरी के अंदर रखा हुआ था, शायद यह न्यूबॉर्ण थे या शायद बिमार थे, इसलिए इन्ह अलग से आईसोलेट किया हुआ था, बागी के जिराफ जो थी वो ग्रास पे थे, यह देखें जिराफ की लॉंग टंग, जितनी लॉंग इसकी नेक है, उतनी ही लॉंग इसकी टंग भी है, यहां पर बहुत सारे से जिराफ थे, और हमने पहली दफ़ा जिराफ को जो है, व यहां पर जिराफ ने बड़े मज़े से हमें नजर आया, वो अपने लेक्स को जो है, बेंट करके देखें, यह ग्रास खा रहा है, यह भी हमने फिर्स टाइम यहां पर देखा, बहुत ही अच्छा इंवायर्मेंट था, बहुत मज़ा आया, एक और जिराफ जो है, वो अप इती मुश्किल हो रही है, फ्लोर से खाने में, वैसे इन्हों ने भी यहां पर जगा जगा हाई राइस हैंगिंग की हुई थी, फूट की, लेकिन शायद यह अपने शौख से ही ग्रास खा रहे थी नीचे से, आप देख सकते हैं, पीछे गाड़ियों का कितना रश है, और मंकी के केज में आ गए थे, यहाँ पर ठेर सारे मंकी थे, कुछ बैठे हुए थे, कुछ गाड़ियों के उपर चर रहे थे, आके जाके मैं आपको दिखाती हूँ कि मंकी इस जो हैं वो, कैसे गाड़ियों के उपर बैठ रहे थे, यहाँ पर भी वार्निंग थी, कि अपनी विंडोज नहीं खोलने, डोर नहीं खोलने, क्योंकि यह वाइल्ड एनिमल हैं, यह कभी भी मिस्पहिव कर सकते हैं, तो आपने हाइली अलर्ट रहना है, इन्हें कोई फूट नहीं देना, इन्हें किसी चीज़ की ओफर नहीं करन वरना यह मिस्पहिव करेंगे, तो आपने अपने विंडोज को क्लोस करके, डोर शट करके, जो है, यह सफारी राइड अपनी कंप्लेट करनी है, मंकीस नहीं तो बहुत बहुत हमें इंटर्टेंड किया, यह देखें, यह गाड़ी के उपर बैठावा है, यह जा रहा है, शायद की गाड़ी के उपर चड़ जाए, यहां पर मंकीस जो हैं, वो कार्स के उपर चड़ ले थे, गाड़ियां बहुत ही हमें स्लोई स्पीड में चलाने यह देखें, ड्राइवर विंडो पे जो है मंकी बैठा हुए है, तो कभी साइड मिरर पे बैठा हुए होता था, कभी ड्राइवर वाली विंडो पे बैठा हुए है, कभी कार के उपर बैठा हुए है, तो यह बड़ा मजाया, मैंने सारी चीज़ें कैप्चर की हैं, आगे चल के आपको दिखाऊंगी, यह देखें, यह एक मंकी कार के उपर बैठा हुए जा रहा है, यह कार से उत्तरा औ यहां पर अपनी कार को चलाना है, सारी काड़ियों ने यहां पर स्पीड बहुत स्लो कीवी थी, क्योंकि कभी भी कोई भी मंगी कार के सामने से नीचे से आ जा रहा था, तो बहुत अलर्ट रहते हुए यहां पर ड्राइव करनी है, यह देखें भागा। यह मज़े से कार से नीचे उत्रा है, यह एक मंकी जो है वो बराबर में हमारी कार्ट थी, उसके पास बैठ गया था ज्राइवर से और वो ज्राइवर से बाते कर रहा था, बहुत मज़ा आ रहा था हमें यह सब देखते हुए, यह देखें, यह एक और मंकी जो है वो बैठा हुए कार के साइट में, यहां पर भी सेक्यूरिटी की जो कार्स थी, वो मस्तकिल घूम रही थी, और मंकी जो है वो कार्स के उपर बैठे हुए थे तो वो देख रहे थे कहीं किसी को हट ना कर दे, यह देखें कैसे साइट मिरर पर बैठा हुए मज़े से, यहां पर तो एक मंकी बिलकुल ही रोट पर बैठ गया था, और आपको बहुत यहां भी देखें, केरफुली ट्राइफ करना है, यह कहीं पर बैठ सकते हैं, केरफुली इन्हें बचाते हुए हमें आगे चलना है, यह देखें यह बचारा अलोन बैठा हुए, मंकी के लिए यहां पे इन्होंने स्लाइड्स भी बनाई में थी, मंकी के लिए इन्होंने काफी स्विंग्स भी हैंके वे थे, यह जीप आ गई है स्टाफ की और यह मंकी को रोट से भी उठा रही थी, कि कहीं वो किसी कार से हिट ना हो जाए, मंकी बिल्कुल हमारी कार के सामें आके बैठ किया था इसके बाद अब हम एक्सिट की तरफ जा रहे हैं, तो यहां पर भी स्टाफ की काफी लोग दे जो मंकी इसको कार से नीचे उता रहे थे, कहीं वो इस गेद से बाहर ना चले जाएं, यहीं देखें, यह सारे मंकी इसको यहां से उतार रहे हैं कि उत्रो भई, आब बाहर निकल रहे हैं, स्टाफ जो था वो काफी अलर्ट था कि कोई भी मंकी बाहर ना निकल जाए, और बिल्कुल एक्सिट पे जाते हुए मंकी बाहर जाने को तयार थे, वो कार से नहीं उतर रहे थे, वो चाह रहे थे कि वो कार पे ही बैठे रहे हैं, तो वो एक कार से जब उन्हें मैनेजमेंट उतार थी तो जल्दी से जाके दूसी कार पे बैठ जाते हैं, यहां पे आप देखें कितने क्यूट लग रही है, इसने चंप मारे और कार के उपपर, बहुत ही खुबसूरत लग रहा था, बहुत मज़ा आया, हमने कभी नहीं देखा था, ऐसे इतने सारे मंकीज को इस तरह से तो बैठ के जो है, वो कुछ खाने लगाएं, हम एगजिट पर थे और हमें यह एक और मंकी वहाँ पर बैठा वा नजर आया, बहुत मज़ा आ रहा था, हमने यहाँ पर बहुत इंजॉई किया, काफी टाइम हमने मंकीज के साथ स्पेंड किया, अब हम केज से बाहर नकलें, तो हमें और यह ब्लेस बॉक एक था अनेमल वो नजर आया, और इसके साथ साथ ही हमें तंकीज नजर आये, और यहाँ पर जो है, वो एक ट्रेन राइड पी थी, यह 30 मिनिट्स की राइड होती है, यह आपको लेकर जाती है, उतारती है एक जगा, वहाँ पर आप ललपाका को जो है वो फीट कर आ सकते हैं, और फिर यह आपको लेकर आएगी स्टेशन पर, इसमें काफी लंबी क्यों थी, लेकिन काफी मज़ा आया, इसके साथ ही यहाँ पर बहुत बड़ी पार्किंग थी, बहुत लोग भी आएवे थे उस दिन, और इन्होंने काफी ज़्यादा सी जो है वो बेंचेस बनाई हुई हैं, कि यहाँ पर आप बैटके अपनी फैमिली के साथ, नहीं, लॉंच, स्नैक, जो भी है आपको टी, जो भी बैटके आपको खाना पिना है, अराम से आप बैठें या रेस्ट करें, काफी ज़्यादा सी बैंचेस भी बनाई हुई थी, और इन बैंचेस के सामने एक लेग भी थी छोटी सी, जिसमें पैडलिंग बोट हो रही थी, हमने पैडलिंग बोट एक्सपिरियंस नहीं किया, हमें सफारी राइड में ही इतना मज़ा आया कि हमने सोचा कि पैडलिंग बोट की क्यों इतनी लंबी है, उसमें लग के टाइम बेस्ट करने से बहतर है कि हम दुबारा से एक दफा रोट सफारी कर लें और दुबारा से इनिमल्स को देखें जाके, तो हमने ये अपनी पैडलिंग बोट जो है, वो नेक्स ट्रिप के लिए रखती है, जब हम नेक्स टाइम आएगे तो इस पैडलिंग बोट को भी हम चलाएंगे और इस दफा जो है वो हमने प्रिफर किया कि हम चले जाएं और एक दफा पैर से एनिमल्स को देखें, इस लेक के पीछे एक छोटा सा फार्म से बनाया वहां था, वहां पर गोट्स बखेरा थे, उसे भी हमने फीट कराया, फिर वहां पर पेंगुइन्स थे, उसका एक शो था, वह भी देखा था हमने, और इस तरह से हमारा जो ट्रिप है, वह बहुत अच् प्रिंचर था, आप मचे जरूर बताएएगा आपको कैसा लगा, थैंक्स फर वाचिंग् करा था हमने ल कशका पकाँ करना दोस्ट करेंगा वाचिंगा, ऑ्रिंग्यों कर्षक कृस्स भें जरूरी होजड़ का का की हमनिक वाचिंग्सम्ना रहां, जर फौर चाएग होजग्स संब चाषिंग्दूँ ऊष्ञबूर को की खडते हम इए, उलक्उ़